आज मैं आपको ये बेहतरीन recipe बना के दिखाने वाला हूँ yummychickencurry. सीखने के लिए वीडियो को पूरा देखें। yummychickencurry बनाने के लिए आपने करना क्या है, सबसे पहले chicken को अच्छी तरीके से धो लेना है, जैसे कि मैंने धोया है। और chicken लिया है मैंने 700 ग्राम। तो ऐसे chicken धो के रखने के बाद आपने एक पैन चढ़ाना है। पैन के अंदर आपने डालना है तेल 4 टेबल स्पून। तेल गर्म होने के बाद आपने इसमें डालना है 1 टीस्पून जीरा, सिनेमन स्टिक, 2 तेज पत्ते। ऐसे प्यार से इसको रोस्ट करना है जैसे कि मैं कर रहा हूं। उसके बाद इसमें आपने डालना है ये अदरक और लहसुन का पेस्ट 2 टेबल स्पून। अच्छे से भूनना है ऐसे, ये देखिए, वाह। जब आप इसको ऐसे भून लेंगे जैसे कि मैं भूनना, उसके बाद इसमें आपने डालना है हरी मिर्च बारीक कटी हुई, कम से कम 6 मिर्च ले लें आप। ये देखिए ऐसे चलाएं। अब आपने क्या करना है, इसमें डाल देना है chicken जो हमने धो के रखा था। chicken डालने के बाद आपने डालना है 1 टीस्पून नमक। उसके बाद इसको भून लेना है chicken को, बिना कोई चीज़ डाले फास्ट गैस पे भूने कम से कम 3 से 4 मिनट, मतलब chicken की शक्ल चेंज हो जाए उतनी देर आपने इसको ऐसे भूनना है जैसे कि मैं भूनना हूँ। जब आपके chicken का ऐसे कलर चेंज हो जाएगा जैसे कि अभी हमारे chicken का हो चुका है, तब आपने डाल देना है इसमें प्याज 1 कप। और प्याज को ऐसे बारीक काट लें जैसे कि मैंने काटा हुआ है। और कुछ नहीं डालना है, बिना कोई चीज़ डाले ऐसे अच्छे से आपने भूनना है कम से कम 6 मिनट तक ऐसे भूने जैसे कि मैं भूना हूँ। गैस आपने रखनी है फास्ट। जब आप 6 मिनट इसको ऐसे भून लेंगे तो देख लेना आप, इसका कलर ऐसा हो जाएगा। तो अब आपने क्या करना है, इस टाइम पे टमाटर डालना है इसमें 1 कप। टमाटर डालने के बाद आपने हल्दी पाउडर डालना है आधा टीस्पून, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और 1 tablespoon Kashmiri red chilli powder. अब आपने क्या करना है, इसको ऐसे मिक्स करना है और अभी कुछ नहीं डालना है। इससे क्या होगा, बहुत ही बढ़िया कलर आ जाएगा। ये देखिए अच्छे से मिक्स करें। और आप क्या कर सकते हैं, मैं भी कर ही लेता हूँ, इसमें नमक डाल सकते हैं आधा टीस्पून, क्योंकि हमने पहले 1 टीस्पून डाला था, तो आप डाल दें, कुछ नहीं होगा। इससे क्या होगा, टमाटर भी जल्दी गल जाएंगे। ये देखिए बहुत ही लजीज। तो आपने इसको ऐसे धीरे धीरे चलाना है, गैस हल्की सी स्लो कर लें। अभी 3-4 मिनट ऐसे आप पकाएं। 6-7 मिनट के बाद होगा क्या, इस तरीके से टमाटर गल जाएंगे। देखें ना आप, जैसे कि हमारे गल चुके हैं। तब आपने क्या करना है, इस टाइम पे इसमें डालना है ये 3 टेबल स्पून दही, 1 टीस्पून जीरा, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून कसूरी मेथी और 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर। अब आपने क्या करना है, इसको ऐसे चलाना है। देखिए, मतलब मसालों को हल्का सा भून लेना है और दही भी फटेगा नहीं आपका। ये देखिए, वेरी नाइस। अब आपने क्या करना है, ऐसे बढ़िया से मसाले भूनने के बाद, मतलब थोड़ा भून लें 2 मिनट तक, उसके बाद बता रहा हूँ, इसमें डालना है पानी। कितना? 2 कप। प्यार से चलाएं और आराम से आपने इसको कम से कम 10 से 12 मिनट पका लेना है, कम से कम बता रहा हूं। उसके बाद बताऊंगा आपने इसमें और क्या डालना है। देख रहे हैं ना आप, कितनी बढ़िया chicken curry हो गई है। मतलब ये बात मैंने आपसे सुनना है। तो अब आपने क्या करना है, जब ऐसे आपकी chicken curry पक जाएगी तब इसमें आपने डालना है 2 टेबलस्पून देसी घी और 2 टेबलस्पून ये धनिए के पत्ते। ऐसे प्यार से चलाना है जैसे कि मैंने चलाया, और गैस कर देना है आपने बंद, और कुछ ना डालें अब, मतलब मस्त हो चुकी है ये। शकल देखी ना आपने chicken की, कितनी प्यारी हो चुकी है। अगर शकल देख के मुंह में पानी आ गया है तो फटाफट कमेंट कर दें। ये देखिए, मुंह में पानी आने वाली chicken curry बन चुकी है। अब आपने कुछ नहीं करना है, इसके ऊपर डालना है तो सिर्फ ये धनिए के पत्ते और ये है पिकअप। अब आपने करना क्या है, अगर आपको ये recipe पसंद आ गई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ। हमारा वीडियो देखने के लिए thank you so much.